सो नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद है आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे Realme X seven Max smartphone में मिलने वाले नए update Realme U I four point zero and Android thirteen के एक नए update F dot zero two के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपको पता होगा हाल ही में realme का beta version Realme U I four point zero and Android thirteen का रोल आउट किया गया था, जिसका version F dot zero one देखने को मिला था। उसके बाद ही पंद्रह दिन भी अभी नहीं हुए उस अपडेट को मिले हुए, तब तक एक realme का एक नया अपडेट आ चुका है एफ डॉट जीरो टू। तो आज की इस वीडियो में इसी अपडेट का फुल रिव्यू करेंगे और आपको बताएंगे कि आपको अगर ये अपडेट नहीं मिला तो आपको कैसे मिल सकता है और इस अपडेट अपडेट में आपको क्या कुछ बग्स और क्या कुछ नए फीचर्स देखने को मिलते हैं। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और हमारी वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा। तो चलिए और अधिक आपका समय ना लेते हुए हम आज की इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो दोस्तों चलिए, जैसे ही आप अपने फ़ोन की सेटिंग में जाएंगे तो देख सकते हैं बीटा वर्जन का एक अपडेट आया है। तो इस अपडेट की साइज़ की बात करें दोस्तों तो इस अपडेट की साइज़ आपको one point zero five G B की देखने को मिल जाती है। सो दोस्तों साइज़ इस अपडेट की काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलती है, लगभग एक जी बी के आसपास की इसकी साइज़ आपको देखने को मिल जाती है। तो इसमें फीचर्स भी काफ़ी ज़्यादा ऐड किए गए हैं। अब आपको बता दें दोस्तों, जो realme का एक नया अपडेट आया था एफ डॉट जीरो वन, उसमें आपको Android thirteen and Realme I four point zero देखने को मिला था, बट काफ़ी सारे बग्स भी उसमें देखने को मिले थे। तो इस अपडेट में उन सारे बग्स को लगभग फिक्स किया गया है और बहुत सारे नए फीचर्स को भी ऐड किया गया है। सो दोस्तों यहीं पे बात करें इस अपडेट में आपको क्या कुछ देखने को मिलता है, तो चलिए टैप करते हैं अबाउट this version पे। तो देख सकते हैं आपको काफ़ी सारे लंबी लिस्ट आपको देखने को मिल जाती है। इसमें काफ़ी सारे चेंजेस की गई हैं। सबसे पहले आप देखेंगे डिज़ाइन के बारे में बताया गया है कि क्या कुछ डिज़ाइन में चेंजिंग की गई है। थीम्स में काफ़ी ज़्यादा चेंज किया गया है, आइकन पैक को पूरी तरह से चेंज कर दिया गया है, काफ़ी सारे three D icon pack install कर दिया गया है जो कि देखने में बहुत ही अच्छा लग रहा है। कलर करेक्शन भी बहुत अच्छे से किया गया है। सो देख सकते हैं दूसरा नंबर का ऑप्शन आप देखेंगे एफिशिएंसी, मतलब कि दोस्तों काफ़ी सारे चीज़ों में बदलाव किया गया, ऑलवेज ऑन डिस्प्ले में चेंज किया गया है, होम स्क्रीन में काफ़ी सारे चेंजेस की गई हैं। उसके बाद कई सारे ऐप्स ऑटोमेटिक क्लोज हो जाते हैं, उन उस सारे बग्स को फिक्स किया गया है। एंड क्विक एक्सेस का एक ऑप्शन ऐड किया गया है जिससे कि आप किसी भी ऐप को आसानी से क्विक एक्सेस कर सकते हैं। उसके बाद नीचे देखेंगे दोस्तों पर्सनलाइजेशन में भी आपको ओमोजी का एक ऑप्शन देखने को मिल जाता है, जिसे आप जिसे आप अपने प्रोफाइल पिक्चर पे ओमोजी क्रिएट कर सकते हैं और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले पे भी आप ओमोजी लगा सकते हैं। सो उसके बाद देखेंगे सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में भी आपको ऑप्शन देखने को मिल जाता है। सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी में काफ़ी अच्छा काम किया गया है। प्राइवेसी में आपको इनक्रिप्टेड कर दिया गया, मतलब कि आप किसी भी फाइल को अगर हाइड करते हैं या फिर कुछ भी करते हैं तो पूरी तरह से इनक्रिप्टेड रहेगा, उसे कोई भी देख नहीं पाएगा और realme की टीम भी उसे अब नहीं देख सकती है। सो ये काफ़ी अच्छा काम हुआ है सिक्योरिटी के मामले में। उसके बाद देखेंगे हेल्थ एंड डिजिटल वेलबींग में देखेंगे तो आपको आई कंफर्ट का ऑप्शन ऐड किया गया है। किड स्पेस को और ज़्यादा प्राइवेसी कर दिया गया, मतलब कि किड स्पेस अगर आपके घर में छोटे बच्चे हैं, अगर आप उन्हें फ़ोन दे देते हैं तो उसमें काफ़ी सारे चेंजेस की गई हैं। परफॉर्मेंस ऑप्टिमाइजेशन पर देखेंगे तो उसमें भी काफ़ी सारी चीज़ें चेंज की गई हैं। Add dynamic computing engine in improve the system speed, तो काफ़ी सारे चेंजेस इसमें भी की गई हैं। बैटरी लाइफ में भी काफ़ी ज़्यादा इंप्रूवमेंट किया गया है, ऐसा इसमें लिखा है।
उसके बाद बात करें गेमिंग एक्सपीरियंस, तो गेमिंग एक्सपीरियंस में काफ़ी अच्छा इंप्रूवमेंट किया गया है। सो दोस्तों यही अपडेट है, इसे आप अपडेट कर लीजिए। अगर आपको ये अपडेट मिल चुका है तो आप अपडेट कीजिए, उसके बाद बताइए क्या कुछ बग्स देखने को मिला है। फिलहाल मैंने इस अपडेट को कर लिया है और मुझे इस अपडेट का करने के बाद से काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस मिला है। मेरा स्मार्टफोन काफ़ी स्मूथ चल रहा है। तो आप ज़रूर कमेंट में बताइएगा कि आपको ये अपडेट मिला है या फिर नहीं मिला है और आपका स्मार्टफोन कैसे चल रहा है। अगर आपको ये अपडेट नहीं मिला है तो किस प्रकार मिलेगा, आपको अपने फ़ोन की सेटिंग में जाना है। सेटिंग में जाने के बाद अबाउट अपडेट वाले ऑप्शन में जाएंगे। सो आपको बीटा वर्जन वाले ऑप्शन पे जाकर चेक करना है, वहाँ पे आपको अपडेट मिल चुका होगा। और अगर आप Realme U I four point zero and Android thirteen का बीटा वर्जन का एफ डॉट जीरो वन वाला अपडेट नहीं किए होंगे तो आपको ये अपडेट देखने को नहीं मिलेगा। आपको सीधे एफ डॉट जीरो टू नाम से एक नया अपडेट देखने को मिलेगा, जिसकी साइज़ आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेगी। तो आप उस अपडेट को कर लीजिएगा। और बात करें इस अपडेट में बग्स की, तो दोस्तों इस अपडेट में मुझे को, कोई भी बग्स लगभग अभी तक देखने को नहीं मिला है। जैसे ही बग्स देखने को मिलेगा मैं इसके ऊपर वीडियो बना दूंगा। उम्मीद है आपको ये वीडियो पसंद आएगी। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आज की इस वीडियो को मैं समाप्त करते हैं। जय हिंद, जय भारत।